लड़ाई झगड़े नफरत की तो बातें कहीं आती ही नहीं। तो इंसान को संतों के वचनों को सहज भाव से लेना चाहिए। सत्संग जब सुनते हो उसके बाद संतों के वचन सुनते हो, उनकी समझ बहुत बहुत ज्यादा आती है। अदरवाइज कुछ समझ नहीं आती। आपने कई बार पाठ सुने होंगे अलग धर्मों के, अपने अपने धर्म में सुने होंगे, बल्कि लोग वहां बैठे बैठे उकता जाते हैं, यार कब ये समाप्त होगा और कब प्रसाद मिले और हम चलते बने। सबकी निगाह प्रसाद में ज्यादा होती है, पढ़ने वाला क्या गा रहा है क्या बोल रहा है उसकी तरफ किसी का ध्यान ही नहीं होता। तो क्योंकि समझ कुछ नहीं आती, और पढ़ने वाले को भी होता है निपटा दूं बस निपटा दूं बस निपटा दूं, उसको कोई मतलब नहीं, सामने वाले को समझ आए ना आए, उसने तो अपनी ड्यूटी बजानी है, अपना काम निकाला और चल भाई। तो ये अजीबोगरीब मंजर इस कलयुग में आश्चर्य की बात नहीं है, ऐसे आम बात है। आश्चर्य की बात है यहां बैठो और आपको राम की बात समझ आने लगे, वो आश्चर्य है, क्योंकि यही सच्चा सत्संग होता है। सीधी सादी भाषा, उन्हीं शब्दों को, उन्हीं के पवित्र वचनों को जब सच्चा संत सुनाता है तो वो उस दौर की भाषा के अनुसार सुनाता है और लोग सुन के जल्दी अमल कर लेते हैं और खुशियों से माला माल हो जाते हैं। वचन वही होते हैं, पर उस समय के वचन किसी और अंदाज में कहे गए। आज का दौर कुछ और है। आज अगर कोई राग गाने लग जाओ, जो पुराने राग थे, बहुत सारे राग थे, बहुत धर्मों में पाए जाते हैं, उन राग के बारे में लिखा हुआ आज किसी को आता नहीं। पौड़ी गवारे की फलां फलां, अब आजकल किसी के पल्ले ही नहीं पड़ेगा वो कौन सा राग था। तो इस तरह के राग जो लिखे जा चुके हैं, जो आज के बच्चे जानते नहीं उनका नाम, कैसे गा लेंगे, और गा भी लेंगे तो आंखें खोल के देखेंगे तो चंद लोग बैठे होंगे, सारे खिसक जाएंगे। एक सज्जन ऐसा ही कोई राग सुनाने लगा, उसको लगा मैं सुना के छोड़ूंगा। सच्ची बात है, ये बहुत पहले की बात है, अब तो जमाना बहुत बदल गया, तब भी ऐसा हुआ था। तो राग गाने लगा और सामने बैठे जितने लोग थे सारे खिसक लिए, एक बुजुर्ग रह गई, वो रोने लगी बहुत। वो कहने लगा माई तू बैठी है, बाकी सब चले गए। कहती बेटा मुझे तरस आ रहा था। तरस आ रहा था? मैं तो राग सुना रहा था, तुझे तरस क्यों आ रहा था? कहती बेटा आंखों को पहुंची, नाक नूक पहुंचा, बात बताऊं? कहते बता। कहते जैसे तू अरड़ा रहा था, रात मेरी भैंस का कटड़ा अड़राता रहा अरड़ाता रहा, सुबह मर गया, मुझे डर है कहीं शाम तक तेरा काम ना हो जाए।
मेरे को तेरे पे तरस आ रहा था। तो ऐसे रागों का ये हाल है आज के दौर में। आज तो जो आप जानते हो गीत संगीत या आ, ये नहीं है कि आज भी नहीं, आज भी बहुत अच्छे अच्छे कवाली गाते हैं, आप सॉन्ग गाते हैं तो लोग मस्ती से झूम उठते हैं, क्योंकि वो आज के दौर की है। पर उस समय की गाओगे तो पल्ले कुछ नहीं पड़ेगा। तो संत जितने भी आते हैं, जैसा दौर होता है उसके साथ चलेंगे तो समाज को समझाएंगे, क्योंकि उनका काम समाज को समझाना है, अपनी मान बढ़ाई नहीं कि मुझे फलां राग आता है फलां आता है। मकसद है समाज को सुधारना। वो कैसे सुधरेगा ये भी संत की सोच होती है। तो कहते जैसी हवा चले वैसी ओट कर लो, तो जैसा दौर है वैसी भाषा तो प्रयोग में लानी पड़ेगी ना। बहुत लोगों ने पूछा गुरुजी आपने फिल्म बनाई, क्या जरूरत थी? तो और हम आपको बताना चाहते हैं, हर संडे sirsa में satsang होता है। आप दर्ज है, आंकड़े हैं, आंकड़े देख सकते हो। फिल्म से पहले हर संडे जैसे satsang नहीं था तो लोग दो चार सौ होते थे नशा छोड़ने वाले, गुरुमंत्र लेने वाले। satsang होता तो दो से चार हजार होते थे। और आज satsang भी ना करें, सिर्फ दो दिन पहले ये बता दें कि गुरुमंत्र दिया जाएगा, और आज नशा छोड़ने वाले होते हैं दस हजार से पंद्रह हजार। हमने कोई satsang अलग से नहीं किया, हमने कोई अलग से कुछ और नहीं किया, बस एक फिल्म आई है, क्योंकि आज की भाषा है, नौजवान इसी भाषा से काबू आएंगे, उनको समझी तभी आती है, अच्छा ऐसे भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। कथा वार्ता जितनी मर्जी करते रहो, जंभाइयां लेने लग जाएंगे। तो इसलिए satsang भी छोटा करना पड़ता है, क्योंकि एक तो वैसे अलूणी सिल है, नमक मिर्च तो होता नहीं, फिर भी बीच बीच में लगाते रहते हैं। अभी कटड़े वाली आपको सुनाई ताकि थोड़ा सा बंधा रहे आदमी, नमक मिर्ची है और क्या है इसमें <laughs> कोई बात नहीं है। लेकिन अब बिल्कुल अलूणी सिल जिसमें ना नमक हो ना मिर्च हो, खाना बकबका सा खाना अजीब होता है ना। ये अलग बात है कि कुनैन कड़वी होने के बावजूद छुपे हुए बुखार को खत्म कर देती है, ये एक अलग चीज है। लेकिन वो कुनैन लेते कैसे थे पहले, बड़ा ही मुश्किल था। हमारे दौर की हम बात करते हैं, उससे पहले तो शायद होती नहीं होगी। तो कुनैन का घोल आता था, बड़ा कड़वा जहरीला, और साथ में माताएं क्या करती थी, आ, दूध होता था घर में सारा दिन जो उबलता रहता है, कढ़ाई वाला कह देते हैं या कढ़ाई वाला कह देते हैं, तो उसमें बहुत सारी चीनी डाल देते थे, बिल्कुल भर देते थे चीनी से, तो उसको घोल के रखते थे। बच्चे का नाक पकड़ा, मुंह में कुनैन डाले, वो चीख मारता, नाक बंद है तो नीचे श्वास चला, तो कुनैन अंदर चली जाती, ऊपर से दूध चढ़ा देते, तब जाके फिर भी आधा घंटा मुंह कड़वे का कड़वा।
आजकल शुगर कोटेड कुनैन आ गई है, छोटा बच्चा भी ले सकता है क्योंकि मीठी होती है, अंदर कड़वा। तो वैसे ही संत करते हैं भाई, ये भी शुगर कोटेड कुनैन है। परम पिताजी ने जो शब्द भजन लिखे हैं, अब फिल्में बन रही हैं, ये और थोड़ा सा हनी लेप हो गया, थोड़ा सा और अच्छा लगेगा, जायका सा आता है, और उस जायके में ही काम हो जाता है। हमने तो काम ही करना है, चाहे कुछ भी करें जतन वापिस तुम्हें ले जाएंगे। कुछ भी यत्न करना पड़ जाए वापिस तो लेके ही जाना है ना मालिक के दरबार में। यही संतों की ड्यूटी होती है, यही संतों का फर्ज होता है। अब किसी बुजुर्ग को अच्छा ना लगे तो ना लगे, भाई तू तो खा पी लिया, अब जवानों को तो संभालना है। कई होते बैठे बैठे यो ना काम अच्छा किया भाई, यो फिल्म वाला काम ना जचे, तेरे नहीं जचता, तेरे पड़पोतों को पोतों को सबको जचेगा, और तू तो तर लिया, उनको तो तरने दे कम से कम। कई बैठे बैठे नाक मुंह सिकोड़ते रहते हैं, उनको पता ही नहीं होता ये क्या है। तो संतों के खेल, तुलसी कहे संत को चीना, तुलसी हाथ कान को दीना, जो कि कहे संत को चीना। तो ये बात ही अलग होती है, उनका अपना तरीका होता है हर किसी का। हमारा तरीका परमपिता शास्त्र नाम शाह मस्तान जी जैसा ख्याल देते हैं, जैसी मैं आवे खसम की बाणी तैसड़ा करी ज्ञान भी लालू, कि जैसा मालिक ख्याल देते हैं वैसा आपके सामने ज्ञान कर देते हैं। और ये परमपिता शास्त्र नाम दाता रहबर का रहमो करम, कभी भी हम कोई भाषण तैयार करके नहीं लाते, चाहे वो भंडारा हो, चाहे सत्संग हो, चाहे मजलिस हो, एट द स्पॉट जैसा वो ख्याल देते रहते हैं वैसे आपको बताते रहते हैं। शायद इसीलिए हाथों हाथ आप अमल करते हैं तो हाथों हाथ ही उसका असर होना शुरू हो जाता है। बात तो अमलों की है भाई, यहां अमल दिखाया, बाहर जाके कुछ का कुछ खिलाया, तो फिर वो खसम तो जानता है ना, वो तो अंदर रहता है ना। चलाकी तो उससे चल सकती है, चलो आदमी आदमी से कर सकता है, मैं होशियार हूं उसको पता नहीं चलने देता, पर जो रहता ही अंदर है उससे रुक बताओ कौन सा पर्दा करोगे, वो तो अंदर बैठा है, हर धड़कन में है, हर श्वास में है। तो इसलिए हर धड़कन में, हर श्वास में उसे याद करते रहिए तो वो आपको बेइंतहा खुशियों से माला माल करता ही रहेगा, करता ही रहेगा। उसका ऐसा खजाना है, अरबों लोग उसको लूटते रहें तो भी समुंदर में से एक बूंद निकालें उतना भी खर्च नहीं होता, वो माला माल ही रहता है उसका खजाना। सोचिए कितना बड़ा है। तो उस खजाने को हासिल करना चाहते हो, उसकी खुशियां हासिल करना चाहते हो, तो आप सेवा और सुमरन में ध्यान लगाया करो। जितनी सेवा कर सको, जितना सुमरन कर सको, वही आपको बरकतें देगा, वही आपको खुशियां देगा।
धन धन सतगुरु तेरा ही आसरा। सभी साध संगत जी से निवेदन है कि मेरा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें जी। धन धन सतगुरु तेरा ही आसरा।